आइए, आज हम kada prashad बनाने जा रहे हैं। हम इसे बिल्कुल गुरुद्वारे वाले kada prashad की तरह बनाएँगे। सबसे पहले हमें शुगर सिरप बनाना है। इसके लिए हमें दो कटोरी पानी लिया है और एक कटोरी चीनी। अगर हम एक कटोरी आटा लेते हैं तो हमें एक कटोरी ही चीनी लेनी है और दुगना पानी लेना है उससे, यानी कि दो कटोरी। आपके पास जो कटोरी अवेलेबल हो, आप उससे ही सारा नाप करें। हमें इसकी चाशनी नहीं बनानी, बस चीनी पानी में घुल जानी चाहिए। हम इसे हिलाते रहेंगे और फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। अगर आप सभी स्टेप्स फॉलो करेंगे तो ये बिल्कुल गुरुद्वारे वाले kada prashad की तरह बनेगा। ये इतना टेस्टी होता है, मैं तो जब भी गुरुद्वारे जाती हूँ बार बार लेकर खा लेती हूँ। अब हम गैस पे एक कढ़ाई लेंगे एंड उसमें एक कटोरी घी लेना है। मैंने पौना कटोरी लिया है, लेकिन गुरुद्वारे में kada prashad के लिए एक कटोरी आटे में एक कटोरी ही घी लिया जाता है। जितना आटा होगा उतना ही घी डाला जाएगा। ये देखिए, ये हमारा घी गर्म हो रहा है। हमें फ्लेम मीडियम रखनी है। घी के गर्म होने तक हम वेट कर रहे हैं। अब ये हमने आटा डाल दिया है। इसके लिए आटा जो चक्की वाला गेहूं का आटा पिसवाया जाता है वो आटा लिया जाता है। उससे ये हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर हम इसके लिए थैली वाला आटा लेंगे तो ये हलवा वैसा नहीं बन पाएगा जैसा कि गुरुद्वारे में प्रसाद होता है। अब हम आटे को भूनेंगे, लेकिन करछी को चलाते रहें। अगर हम इसे छोड़ देंगे तो ये नीचे से जल जाएगा, क्योंकि आटे के बराबर घी होने की वजह से ये जल्दी ही बन जाता है। ये देखिए, मैं इसे चलाती जा रही हूँ, इसमें बबल्स आ रहे हैं। ये हलवा टेस्टी होने के साथ साथ बनाने में आसान है और सबसे बड़ी बात ये है कि इसके लिए हमें कोई भी बाहर से सामान लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आटा, चीनी और घी ये सबके घर में होता ही है। और जब भी कोई फेस्टिवल हो, कोई व्रत त्योहार हो, तो हम इसे बना सकते हैं। ये देखिए, आटा भूनने वाला है। करछी को चलाते रहेंगे, फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे, हाई नहीं करना है बिल्कुल भी। अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो ये अचानक से ही जल जाता है, इसलिए इसके कलर को देखते रहें। हमें इसका कलर बिल्कुल हल्का गुलाबी, जैसे बादाम का कलर होता है ना, वैसा करना है। ये देखिए, इसका टेक्सचर रेत की तरह होने लगेगा, जैसे बालू होती है ना, रेतीली, वैसा। kada prashad में हमने जितना भी आटा लिया है उतना ही हमें घी लेना होता है और उतनी ही चीनी लेनी होती है और दो गुना पानी लेना है हमें, ये बात याद रखिए।
एक बात ध्यान रखिएगा, इसमें घी की क्वांटिटी कम ना करें, नहीं तो इसका टेस्ट kada prashad के अकॉर्डिंग नहीं बन पाएगा। हमारे इंडिया में तो हलवा बहुत ज़्यादा खाई जाने वाली डिश है। पता नहीं कितनी चीज़ों का हम हलवा बना देते हैं। आटे का हलवा, सूजी का हलवा, बेसन का हलवा, घिया का हलवा एंड आलू का हलवा, और भी बहुत सारे। लेकिन आटे का हलवा सबसे ज़्यादा फेमस है। ये सबसे अधिक बार बनाया जाने वाला डिश है। हम इंडियन हर ओकेज़न पर कभी ना कभी हलवा बना ही लेते हैं। जब कुछ भी नहीं होता तो स्वीट के तौर पर हलवा ही बनता है। लीजिए, बातों बातों में पता ही नहीं चला और हमारा हलवा रेडी होने वाला है। ये भून गया है। ये देखिए इसका कलर एंड टेक्सचर देखिए। अब हम इसमें पानी डालेंगे। जो सिरप हमने तैयार किया था ना, शुगर सिरप, बस वही। लेकिन इसे धीरे धीरे डालेंगे एंड कच्ची को चलाते रहेंगे। अगर हम हम इसे एक साथ डालेंगे तो इसमें गिल्टी पड़ जाएगी। सूजी के हलवे में तो हम एक साथ पानी डाल सकते हैं, लेकिन आटे में नहीं डाल सकते। देखिए, मैंने धीरे धीरे इसमें पानी डाला है और धीरे धीरे ही इसे चलाते जाएंगे। देखिए इसका टेक्सचर कितना क्रीमी एंड सॉफ्ट है। देखिए, ये कढ़ाई के किनारों को इसने छोड़ दिया है, ये देखिए, और इकट्ठा हो गया है। देखिए, अभी ये अपने सारे घी को रिलीज़ कर देगा एंड उस स्टेज पर हमारा हलवा रेडी है। ये देखिए, अभी किनारे साफ हैं बिल्कुल और घी रिलीज़ नहीं किया है इसने। मैं इसीलिए इसे चलाती जा रही हूँ। फ्लेम को आप लो ही रखें अभी। ये देखिए, ये देखिए, अब धीरे धीरे इसने अपना सारा घी रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। आप किनारों पे देख सकते हैं इसके, लेकिन अभी भी टाइम है इसके बनने में। देखिए, अभी आप देखेंगे तो आपने इतना घी डाला वो सब बाहर दिखने लगेगा आपको। अभी चलाते रहेंगे। देखिए कैसा दानेदार बना है, इसके दाने देख सकते हैं आप। इसीलिए मोटे पिसे हुए आटे का बनाया जाता है। ये देखिए हलवा इकट्ठा होने लगा है और ये देखिए इसने सारा अपना घी किनारों में छोड़ दिया है। ये देखिए, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। देखिए, अब मैं इसे सर्व करने के लिए एक डिश में निकाल लूँगी। अब मैं इसे सर्व करने के लिए एक डिश में निकाल लूँगी। देखिए किस तरह से इसने अपना घी रिलीज़ कर दिया है सारा।
एंड कलर देखिए इसका एंड टेक्सचर कितना दानेदार है। मैं अब इसे टेस्ट करती हूँ। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा एंड अपने रिव्यूज़ दीजिएगा कि आपने कैसा बनाया। खुद भी खाइए और अपनों को भी खिलाइए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और please subscribe my channel food way to heart. Bye, see you in the next video.